नहीं, मेरी मम्मा को इंजेक्शन मत लगाइए डॉक्टर अंकल, मेरी मम्मा को इंजेक्शन मत लगाइए doctor uncle.
नहीं, मेरी मम्मा को इंजेक्शन मत लगाइए डॉक्टर अंकल।
Hello friends, Dilli Wali Barbie में आप सभी का स्वागत है। जैसा कि आप जानते हैं, ये है सपना का घर और यहाँ अभी सुबह का टाइम है। अरे ये क्या, आज तो इनके घर में कुछ बदला बदला सा दिख रहा है। विवेक जी किचन में काम कर रहे हैं और सपना तो अभी सो रही है। आइए देखते हैं आज की कहानी में क्या होता है। लगता है आज सपना को नींद आ गई है। जाने देता हूँ, उसे जगाऊंगा नहीं। आज खुद ही चाय बना लेता हूँ, रोज तो वो बनाती ही है। अरे विक्की देखना, मम्मी अभी तक सो रही है। मम्मी तो सुबह सबसे पहले उठ जाती है, आज क्या हो गया? हाँ मैं भी तो वही सोच रहा हूँ। मम्मी आप अभी तक क्यों सो रही हो? रोज तो आप सबसे पहले उठ जाती हो। आ, क्या हुआ मम्मा? बेटा आज मेरे सर में बहुत दर्द हो रहा है, मेरा सर दर्द से फटा जा रहा है। आह, क्या आपका सर दर्द हो रहा है? लाओ मम्मा, मैं आपका सर दबा देती हूँ। अरे आपका सर तो बहुत गर्म है मम्मा, आपको तो बहुत तेज बुखार है। क्या मम्मा को फीवर है? अरे हाँ, ये तो इतना गर्म है कि यहाँ पे रोटी बन जाएगी। पापा, पापा, क्या है बेटा? मम्मा को बहुत तेज फीवर है, सर इतना गर्म है कि वहाँ रोटी बन जाएगी। क्या सपना को फीवर है? अच्छा, इसीलिए सो रही है अभी तक। सपना क्या हुआ, तबीयत ठीक नहीं है? नहीं विवेक जी, मेरे सर में बहुत दर्द हो रहा है। बहुत तेज फीवर है, मैं अभी डॉक्टर को बुला के लाता हूँ। चिक्की बेटा, तब तक तुम मम्मा के सर पे ठंडे पानी की पट्टी करो। ठीक है पापा। मैं अभी डॉक्टर को बुला के लाता हूँ। मम्मा मैं आपके पैर दबा देता हूँ। मम्मा बेटा मुझे बहुत ठंड लग रही है, मुझे चादर उड़ाओ। हाँ अभी उड़ाता हूँ। अब ठीक है मम्मा? हाँ बेटा, मैं मम्मी के सर पे पट्टी कर देती हूँ। मम्मी आपको अच्छा लग रहा है? हाँ बेटा, आप जल्दी से ठीक हो जाओगी, डॉक्टर अंकल आते ही होंगे। और यहाँ पे डॉक्टर साहब आ जाते हैं। आइए डॉक्टर साहब, देखिए सपना को बहुत तेज फीवर है, मैं अभी चेक करता हूँ। अरे कुछ जलने की बदबू कहाँ से आ रही है? अरे मेरी चाय! मैं अभी चेक करके बताता हूँ कि आपको कितना फीवर है। ये लीजिए, इसे यहाँ लगाइए और दबा के रखिएगा। ठीक है डॉक्टर साहब। अरे ये क्या हो गया, चाय तो बची ही नहीं, खाली पत्ती बची है। अब इसे ढक देता हूँ ताकि सपना को पता न चले। ये देखिए, 102 डिग्री बुखार है इन्हें। और क्या परेशानी है आपको? डॉक्टर साहब सर में बहुत दर्द हो रहा है। अच्छा, एक पैरासीटामोल का इंजेक्शन लगा देता हूँ, इससे सर दर्द और फीवर दोनों ही ठीक हो जाएगा। क्या इंजेक्शन? नहीं नहीं, मैं अपनी मम्मी को इंजेक्शन नहीं लगाने दूंगा। हाँ मैं भी नहीं लगाने दूंगी, कितना दर्द होता है इंजेक्शन लगाने से। अरे डॉक्टर साहब, इंजेक्शन लगाना जरूरी है क्या? मुझे इंजेक्शन से बहुत डर लगता है। आप भी आप भी इंजेक्शन से डरती हैं? क्या बताऊं मैं आप लोगों को।
डॉक्टर साहब अगर टैबलेट दे देते तो अच्छा रहता। अरे इंजेक्शन से आपको जल्दी आराम मिल जाएगा, टैबलेट से तो बहुत टाइम लग जाएगा। लगवा लो ना सपना, तुम भी क्या बच्चों के जैसे डर रही हो। लाइए इधर हाथ लाइए। थोड़ी देर रुक जाइए डॉक्टर साहब। अरे इतनी देर में तो आपका फीवर ठीक हो जाता। लाइए हाथ लाइए। नहीं, मेरी मम्मा को इंजेक्शन मत लगाइए डॉक्टर साहब।
नहीं, मेरी मम्मा को इंजेक्शन मत लगाइए डॉक्टर साहब। मेरी मम्मा को इंजेक्शन मत लगाइए डॉक्टर अंकल।
नहीं, मेरी मम्मा को इंजेक्शन मत लगाइए डॉक्टर अंकल। मेरी मम्मा को इंजेक्शन मत लगाइए डॉक्टर अंकल। अरे बच्चों हटो, तुम लोग क्या कर रहे हो? कुछ नहीं होगा, कुछ नहीं होगा, चलिए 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 चलिए। अरे तुम लोग क्यों चिल्ला रहे हो? अरे हाँ, हम लोग क्यों चिल्ला रहे हैं? विवेक जी, मैंने इन्हें इंजेक्शन लगा दिया है, अब इनका फीवर उतर जाएगा। लेकिन अगर फीवर रिपीट होता है तो आप एक ब्लड टेस्ट करा लीजिएगा इनका। आजकल डेंगू मलेरिया भी बहुत फैल रहा है। ठीक है डॉक्टर साहब, अब मैं चलता हूँ। पापा, मम्मी ठीक हो जाएगी ना? हाँ बेटा ठीक हो जाएगी। अच्छा सुनो, तुम दोनों जल्दी से नहा धो के तैयार हो जाओ, स्कूल जाना है ना। ठीक है पापा। अब उठ जाती हूँ, बच्चों को टिफिन भी तो देना है। आह, अरे सपना क्या हुआ, क्यों उठ रही हो? बच्चे स्कूल जा रहे हैं, उनका लंच बना देती हूँ। अरे नहीं सपना, आज तुम एक भी काम नहीं करोगी, आज तुम बस आराम करोगी। आज लंच मैं बनाऊंगा। लेकिन विवेक जी। लेकिन वेकिन कुछ नहीं, बस आराम करो तुम। और फिर विवेक जी किचन में खाना बनाने चले जाते हैं। पहले आटा सान लेता हूँ। अरे लेकिन आटा में पानी कितना डालूं? सपना से पूछता हूँ। अरे सपना, आटा में पानी कितना पड़ेगा? हम्म, ये क्या पूछ रहे हैं, आटा में पानी? अंदाज से डाल लीजिए विवेक जी। अंदाज से? अंदाज कितना होता है? इतना डाल के देखता हूँ।
Oh no!
अरे ये क्या बन गया? लगता है आटा में पानी कुछ ज्यादा ही डल गया। अब सूखा आटा डालना पड़ेगा। इतना डाल देता हूँ। अरे लगता है अब आटा ज्यादा हो गया और पानी कम हो गया। चलो फाइनली आटा सन गया मेरा। जल्दी जल्दी रोटी बना देता हूँ बच्चों के लिए। पापा जल्दी से मुझे दूध दीजिए। हाँ बेटा दे रहा हूँ। अरे पापा ये क्या बना रहे हैं? बेटा रोटी बना रहा हूँ। पापा ये रोटी है कि एशिया का मैप है? <laughs> अरे बेटा आप एशिया का मैप हो या वर्ल्ड का, खाना तो पड़ेगा ही। पापा जल्दी से हमें दूध दीजिए, नहीं तो बस आ जाएगी। हाँ हाँ बेटा दे रहा हूँ दे रहा हूँ। अरे लगता है लक्ष्मी भी भूखे है। अच्छा उसे बाद में दूंगा। ये लो बेटा, मैंने दूध रख दिया तुम दोनों के लिए। अरे मेरी रोटी ना जल जाए। अरे लगता है लक्ष्मी कुछ ज्यादा ही भूखी है, इसीलिए बार बार आवाज लगा रही है। उसको पहले चारा दे ही देता हूँ, कम से कम वो चुप तो रहेगी। पापा मेरे शूज कहाँ हैं? पापा मेरा बैग। अरे बेटा देखो ना कहाँ रखा था तुम दोनों ने। बाप रे, एक साथ इतने सारे काम, क्या क्या करूं मैं। ये ले लक्ष्मी, चारा खा ले, अब हल्ला ना करियो।
अरे बस आ गई, पापा कहाँ है? पापा पापा बस आ गई, जल्दी से हमारा टिफिन दीजिए। हाँ हाँ टिफिन, हाँ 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 दे रहा हूँ दे रहा हूँ। अरे कुछ जलने की बदबू आ रही है। अरे मेरी रोटी, हे भगवान, ये रोटी का क्या हो गया? ये रोटी तो जल गई, अब खाने लायक भी नहीं बची है। क्या करूं, बच्चों को कैसे लंच दूं? अरे बस भी आ गई, अब क्या करूं मैं? अरे बेटा, आज जली हुई रोटी खा लोगे क्या? हाँ हाँ पापा खा लेंगे खा लेंगे। हम्म, टेस्टी होगा।
ये लो बच्चों अपना लंच बॉक्स, जल्दी से स्कूल जाओ।
और फिर बच्चे स्कूल चले जाते हैं। बाय पापा, बाय बच्चों।
अरे मेरी रोटी कहीं फिर से ना जल जाए, इस रोटी को तो जलने नहीं दूंगा मैं, भले ही कच्चा क्यों ना खाना पड़े। अब गैस बंद कर देता हूँ मैं। अरे हाँ याद आया, मशीन में कपड़े भी तो डालने हैं और ये जला हुआ बर्तन भी साफ करना है। हे भगवान, क्या क्या करूँ मैं, पहले बर्तन ही धो लूँ क्या? अरे आवाज कहाँ से आ रही है ये? अरे चूहा, अरे चूहा मेरी रोटी खा रहा है। अरे अरे हट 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 हट, अरे हट हट हट, इतनी मेहनत से मैंने रोटी बनाई है तुम्हारे लिए, चल हट हट।
<laughs> ये रोटी है कि आटा है? <laughs> अच्छी नहीं बनी है।
मेरी रोटी चूहे को भी पसंद नहीं है।
अरे यहाँ एक और है, ये खा के देखता हूँ।
हम्म, ये कैसी रोटी है, ये तो टूट ही नहीं रही है, पत्थर है क्या? अरे वो भी झूठा कर दिया, हट हट। <laughs> रोटी बनानी नहीं आती। <laughs> अरे तू मेरा मजाक उड़ा रहा है, चल हट हट हट, बड़ा आया रोटी खाने। अरे बाप रे, आदमी बहुत गुस्से में है, भागो। भाग गया। अरे सपना, ये लो तुम भी खा लो, एक रोटी थोड़ी ज्यादा पक गई है और एक थोड़ी कम पकी है। आज समझ में आया सपना, औरतें घर में कितना काम करती हैं, तुम कितना काम कर लेती हो घर में, और हमें लगता है कि सिर्फ हम ही काम करते हैं। मैं एक दिन घर का काम करके परेशान हो गया और तुम रोज ये सब मैनेज कर लेती हो। अब इसे क्या हुआ? लो एक और काम।
बाय फ्रेंड्स, आज के लिए इतना ही। अगले एपिसोड में क्या होगा ये जानने के लिए सब्सक्राइब कीजिए हमारा चैनल Dilli Wali Barbie. Bye bye.